नमस्कार दोस्तों, मैं Dr.Durgesh Pathak मेरे यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत करता हूं। अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन जरूर दबाइए, जिससे रेगुलरली मेरे वीडियो की आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। दोस्तों, आज का जो वीडियो है वो है doctrine of signature of gelsemium. तो आइए स्टार्ट करते हैं हम GELSEMIUM की understanding with the help of characters of the gelsemium plant. देखिए दोस्तों, GELSEMIUM लोगेनेसी फैमिली को बिलोंग करता है और लोगेनेसी फैमिली के जितने भी प्लांट्स होते हैं वो सब पॉइजनस होते हैं, जिनका इस्तेमाल पुराने जमाने में लड़ाई के दौरान उपयोग होने वाले हथियारों में किया जाता था। अब इनका इस्तेमाल कैसे किया जाता था और उससे क्या फायदा होता था वो मैं आपको पहले एक्सप्लेन करूंगा, उसके बाद फिर मैं HOMEOPATHY के GELSEMIUM के करेक्टर्स आपको बताऊंगा। तो जैसा मैंने कहा कि ये जो GELSEMIUM पॉइजन हुआ करता था इसको हम हथियारों में यूज करते थे। क्या करते थे पुराने टाइम पर, जो भाले या जो तीर दुश्मन को मारने के लिए इस्तेमाल किए जाते थे उनको इस पॉइजन के साथ मिक्स कर लिया जाता था। उनकी जो पेनिट्रेटिंग पार्ट था, जो दुश्मन के शरीर को पेनिट्रेट करता था, उस पार्ट को हम इस पॉइजन में डुबो देते थे, जिससे क्या होता था, जब हम किसी दुश्मन को तीर मारते हैं या जब हम किसी दुश्मन को भाला मारते हैं तो वो पॉइजन उस हथियार, उस औजार के साथ-साथ आपके शरीर में चला जाता है। तो दुश्मन हथियार से भी मरता है, ब्लीडिंग से भी मरता है और उस पॉइजनस इफेक्ट से भी मरता है। देखिए, अब ये करना जरूरी क्यों था? तो देखिए, अगर आप दुश्मन को सिर्फ ट्रोमा से मारेंगे तो दुश्मन को मरने में बहुत टाइम लगता था और दुश्मन आपको परेशान करता था। जब हमने तीर को और भाले को इस पॉइजन के साथ भिगो लिया तो अब वो पॉइजन उसके शरीर में चला जाता था दुश्मन के, तो दुश्मन जल्दी मर जाता था और हमारा काम जल्दी खत्म हो जाता था। ये जो GELSEMIUM पॉइजन होता था ये क्या करता था, दुश्मन के शरीर में जाकर जो न्यूरोमस्कुलर जंक्शन पर एक न्यूरोट्रांसमीटर होता है जिसका नाम होता है एसिटाइलकोलिन, उसको ये खत्म कर देता है।
इसकी वजह से क्या होता है, दुश्मन की जो भी स्केलेटल मसल होती हैं वो काम करना बंद कर देती हैं। दुश्मन को सुस्ती की फीलिंग आने लगती है, दुश्मन के हाथ पैर काम नहीं करते, पैरालाइज्ड हो जाते हैं, तो वो लड़ नहीं पाता और हम उसको इजीली मार पाते हैं। वो हथियार नहीं चला पाता और हम हथियार चला पाते हैं। इसके अलावा GELSEMIUM पॉइजन आपके रेस्पिरेटरी सिस्टम और आपके कार्डियोवास्कुलर सिस्टम को भी इनिबिट करता है, जिसकी वजह से आपका हार्ट रुक जाता है और आपका रेस्पिरेशन रुक जाता है और दुश्मन की डेथ हो जाती है। तो क्या देखा दोस्तों आपने, कैसे एक GELSEMIUM पॉइजन ने दुश्मन के सारे शरीर को पैरालाइज कर दिया, उसके हार्ट को बंद कर दिया, उसके रेस्पिरेशन को बंद कर दिया। तो दुश्मन को मारना इजी हो जाता था GELSEMIUM पॉइजन के साथ में तीर और भाला के उपयोग करने से। तो इस GELSEMIUM पॉइजन का इस्तेमाल हथियारों में दुश्मन को मारने के लिए किया जाता था। अगर हम इस स्टोरी से HOMEOPATHY की GELSEMIUM को समझने की कोशिश करें तो हम क्या देखते हैं कि जो HOMEOPATHY में GELSEMIUM मेडिसिन है उसमें तीन वर्ड कॉन्स्टेंटली आते हैं, डल, डिजी एंड ड्राउजी, जो कि उसके पॉइजनस इफेक्ट हैं। जैसा मैंने आपको बताया कि GELSEMIUM पॉइजन मरीज को पैरालाइज कर देता है, हार्ट को रोक देता है, रेस्पिरेशन को रोक देता है, आपके नर्वस सिस्टम को इनिबिट कर देता है, आपके नर्वस सिस्टम में एसिटाइल कोलिन को खत्म कर देता है। इसलिए मरीज को बहुत ज्यादा सुस्ती का महसूस होना, बहुत ज्यादा ड्राउजी फील होना, कोई काम करने की इच्छा नहीं होना, ऐसा लगना कि यहीं पर गिर जाओ, बिल्कुल मसल्स में कोई ताकत नहीं होना। GELSEMIUM के बारे में एक बात कही जाती है कि GELSEMIUM के एक्शन के अंदर मरीज का माइंड कुछ कहता है और मसल कुछ कहती है। मतलब हमारी मसल माइंड की सुनती नहीं है। माइंड कह रहा है कि मैं ये चीज पकड़ के उठा लूं, लेकिन आपकी मसल उस तरीके से अकॉर्डिंगली वर्क नहीं कर पा रही। क्यों? क्योंकि न्यूरोमस्कुलर जंक्शन पर एसिटाइलकोलिन खत्म हो गया है। तो GELSEMIUM में आप डल, डिजी एंड ड्राउजीनेस क्यों देखते हैं? क्योंकि जो GELSEMIUM पॉइजन होता है वो एसिटाइलकोलिन को खत्म कर देता है, इसलिए आप GELSEMIUM में dull, dizzy and drowsy dull, dizzy and drowsiness देखते हैं।
इसीलिए GELSEMIUM कई प्रकार के पैरालाइज्ड कंडीशंस में भी काम आती है। जैसे खासकर आपने सुना होगा टोसिस, अपर आईलिड का ड्रूप हो जाना, इसमें GELSEMIUM का बहुत इस्तेमाल होता है। तो पैरालाइटिक कंडीशंस में भी GELSEMIUM का इस्तेमाल होता है। इसके अलावा उन सारी कंडीशंस में हम GELSEMIUM दे सकते हैं जिनमें मरीज डल, डिजी एंड ड्राउजी हो जाता है, चाहे फिर वो इन्फ्लुएंजा हो, चाहे वो किसी प्रकार का फीवर हो, चाहे वो सन स्ट्रोक हो। मरीज अगर डल, डिजी एंड ड्राउजी हो गया है तो वो कंडीशन GELSEMIUM के लिए उपयुक्त है। अगर ऐसी कंडीशन में हम GELSEMIUM देंगे तो सिमिलिया सिमिलिबस क्यूरेंटर के प्रिंसिपल पर आपको रिलीफ आएगा। अब हम बात करते हैं GELSEMIUM के एक और हिस्से की, जिसके लिए GELSEMIUM का उपयोग बहुत ज्यादा होता है, और वो है एंटीसिपेटरी एंजाइटी। देखिए दोस्तों, एंटीसिपेटरी एंजाइटी के लिए HOMEOPATHY में कई सारी दवाइयां हैं, लेकिन GELSEMIUM का इस्तेमाल हम तब करते हैं जब कोई बंदा या कोई पर्सन किसी काम को करने से पहले एकदम एंजाइटी में आ जाए, घबरा जाए और उसकी पूरी बॉडी डल हो जाए। उसमें इतना ट्रेम्बलिंग नहीं मिलेगा, अगर मिलेगा भी तो थोड़ा बहुत मिलेगा, शुरुआत में मिलेगा, लेकिन किसी भी एंटीसिपेटरी एंजाइटी में अगर मरीज एकदम डल पड़ गया है, एकदम बैठा रह गया है, कोई काम नहीं हो रहा उस पर, ऐसी स्थिति में हमको GELSEMIUM का इस्तेमाल करना चाहिए। तो ये याद रखिए आप, GELSEMIUM अगर कोई मरीज, मैं दूसरे अगर उल्टे तरीके से बताऊं तो अगर किसी भी बीमारी में मरीज के अंदर अगर डलनेस नहीं है, ड्राउजीनेस नहीं है, डिजीनेस नहीं है, तो हमको GELSEMIUM नहीं देना चाहिए। डल, डिजी एंड ड्राउजीनेस की एब्सेंस GELSEMIUM का कॉन्ट्रा इंडिकेशन होता है, है ना। तो एंटीसिपेटरी एंजाइटी के लिए भी HOMEOPATHY में कई मेडिसिन हैं। लाइकोपोडियम है, फॉस्फोरस है, साइलिशिया है, अर्जेंटम नाइट्रिकम है, लेकिन सबकी कहानी अलग-अलग है। अर्जेंटम नाइट्रिकम जब ट्रेम्बलिंग ऑफ द एक्सट्रीमिटीज होंगी एंटीसिपेटरी एंजाइटी में, तब हम प्रेफर करेंगे। लाइकोपोडियम शुरुआत में जरूर डरेगा, लेकिन फिर वो उस काम को कर ले, कर लेगा। और खास करके जब ये एंटीसिपेटरी एंजाइटी किसी नए वर्क के लिए हो और पुराने वर्क के लिए ना हो, तब हम लाइकोपोडियम का इस्तेमाल करते हैं।
ठीक है, तो हर मेडिसिन का एक करेक्टर है एंटीसिपेटरी एंजाइटी में देने का। तो उसी उसी तरीके से GELSEMIUM को हम एंटीसिपेटरी एंजाइटी में हम तभी उपयोग करेंगे जब मरीज डल, डिजी एंड ड्राउजी हो जाएगा। तो दोस्तों, ये मेरी एक छोटी सी एफर्ट थी आपको GELSEMIUM याद कराने की। मत भूलिएगा, GELSEMIUM एक पॉइजन है जो हमारी सभी प्रकार की मसल को, चाहे वो स्मूथ मसल हो, चाहे वो कार्डियक मसल हो, चाहे वो स्केलेटल मसल हो, उनको पैरालाइज करता है, उनको डल करता है और इसका कारण एसिटाइल कोलिन का खत्म हो जाना है। इसलिए GELSEMIUM के हर मरीज में डल, डिजी एंड ड्राउजीनेस का होना जरूरी है। इसके बिना हम GELSEMIUM की प्रिस्क्राइबिंग नहीं करते। तो आशा करता हूं आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। मेरे इस वीडियो को सभी होम्योपैथिक स्टूडेंट्स और होम्योपैथिक डॉक्टर्स में शेयर करिए, कमेंट करिए और मैं अगर मुझसे कोई भी सवाल करना हो तो आप सवाल करिए, मैं उसका जवाब दूंगा आपको। Thank you, good bye.